उनके लिए ये संदेश है कि जहाँ भी हो, जिस जगह भी हो, मैं पहले भी समझाता था और आज भी वीडियो के माध्यम से भी समझा रहा हूँ। army वालों को भी जाते समय मैं सिखाता हूँ कि मौका मिले तो चूकना मत, दुश्मन को मार के आना। मैं भी मौजूद जहाँ पे हूँ, ये लगभग सरहद पे जाने वाले जवानों की तैयारी के लिए तैयार तीन सालों से अध्यापक की नियुक्ति मैंने ज़्यादा करवाया।
अच्छा।
देश निर्माण में वो लंबाई चौड़ाई आप सैनिक बनने लायक नहीं थी, इसलिए मैंने सोचा कि देश की सेवा देश के सैनिक निर्माण करके ही कर दूँ।
जी।
समझाकर तेईस दिन मात्र उसका अभी एज बचा हुआ था, उसको भी मैंने बॉर्डर पे भेज दिया।
हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं अंगारा लाल आप सबके बीच में एक बार फिर। अ, दोस्तों आज है हमारे साथ एक सर जी जो कि बहुत से लड़कों को, बहुत से लड़कियों को जो है सिखाए, शिक्षा दिए और ऐसी शिक्षा दिए कि वो लोग जो है अपने सपनों को जो है पूरा करी, कर लिए हैं और पूरा कर भी रहे हैं। आज भी इनके यहाँ बहुत से लड़के सीख रहे हैं और शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं। तो सर से हम जानेंगे पहले इनका परिचय और इसके बाद जानेंगे कि कितने लोगों को जो है इन्होंने सरकारी जॉब अब तक जो है अपनी शिक्षा के माध्यम से दिए हैं। सर सबसे पहले आपका चैनल पर स्वागत है।
जी, मैं balawant कुमार बिंद, प्रबंधक RSB memorial public school, RSB educational foundation और ग्राम प्रधान भी हूँ वर्तमान समय में, ग्राम प्रधान बेलासी का।
अच्छा। जी।
आ,
विद्यालय भी है क्या सर जी? आप हमको तो लगता है कि विद्यालय पहले नहीं था, आप कोचिंग जब बच्चों को पढ़ाई इसके बाद मनोबल बढ़ा।
जी, विद्यालय भी है। आ, जी, वो ऐसा है कि मैंने जब पढ़ा रहा था कोचिंग में तो ऐसा लगा कि बचपन से अगर ये सब चीज़ें सिखाते हम तो बड़े होने पर दिक्कत नहीं होती, इसलिए मैंने छोटे बच्चों से लेकर ऊपर तक का स्कूल खोल रखा।
जी। हम्म। जी। अ, कितने लोगों को अभी जो है आप सरकारी जॉब शिक्षा के माध्यम से दिलाए हैं?
और नियर अबाउट नौ सौ।
नौ सौ। तो सबसे अधिक पोस्टिंग किस में होगी?
और, और defenc में है कि जो सक्रियता से पढ़ते हैं वो अपना आगे जाते हैं और जो सक्रियता से नहीं पढ़ते हैं वो आगे नहीं जाते हैं।
देखिए।
और army का तो ऐसे कंपटीशन बहुत हल्का होता है और हम लोग एक सेटिंग पॉइंट बना के रखे हैं और उस सेटिंग पॉइंट से पढ़ाते हैं और पढ़ाने के बाद एग्जैक्ट जैसे इतना है, पचास नंबर का पेपर है तो चालीस बयालीस तो पहुंचवा ही देते हैं।
जी। आते हैं दोबारा कि नहीं? जब ज्वाइन करने के बाद आते हैं तो कैसे फिर?
बिल्कुल आते हैं, पहले उतरते हैं तो मेरे यहाँ आते हैं, फिर अपने माता पिता के पास जाते हैं। <laughs> हाँ।
जी। तो बहुत से लोग अभी जो है कि ज्वाइन करने के लिए बहुत अभी तैयारी भी कर रहे हैं, तो बहुत से ऐसे लोग निराश भी होते होंगे लोग।
निराश तो मेरे यहाँ से कोई हो ही नहीं पाएगा, इसलिए कि मैं अंतिम पड़ाव पे भी जाने वाले व्यक्ति को समझाकर तेईस दिन मात्र उसका अभी एज बचा हुआ था, उसको भी मैंने बॉर्डर पे भेज दिया।
अच्छा।
हाँ।
वह समझ रहा था कि मेरे जीवन का वो अंतिम क्लास है।
जी।
मैंने समझाया कि अभी तेईस दिन बचा है और तेईस दिन बचा है तो उसी तेईस दिन में आ, उसकी एक कॉलिंग आती है और उसमें जाता है, पास हो जाता है बच्चा और पास होने के बाद सेलेक्ट हो जाता है और सिलेक्शन के बाद हाँ अपनी नौकरी कर रहा है वो।
जी। <laughs> जी। जी।
मतलब अब तेईस दिन ही मात्र बचा था, उसको भी मैंने एग्रेसिव करके हाँ समझाया तो समझ गया, नहीं तो बैक जा रहा था वो। अगर चला गया होता वहाँ से वापस तो फिर नौकरी नहीं मिलती।
अच्छा, वो भी जी। तो मतलब अ, अगर जुनून होगा देश के प्रति या फिर जुनून होगा सरकारी जॉब के लिए तो ज़रूर सफलता मिलेगी।
जी, अब देखिए क्या है कि आ, मैं तो मेरी लंबाई चौड़ाई आप सैनिक बनने लायक नहीं थी, इसलिए मैंने सोचा कि देश की सेवा देश के सैनिक निर्माण करके ही कर लूँगा।
जी। जी।
हाँ।
हाँ, अगर आप तैयार हुए होते तो केवल मतलब आप ही एक ही अकेले जाते।
हाँ, मैं तैयार होता और अगर मेरे पास लंबाई चौड़ाई हुई होती तो मैं अकेले जाता। अब इस तरह से तो हज़ारों की संख्या में भेजना, अभी मेरी उम्र बहुत ज़्यादा है, अब आगे भी भेजता रहूँगा।
जी। जी, बहुत से लोग कहते हैं कि कोई पचास साल जीता है, कोई सौ साल जीता है और कोई कोई अमर हो जाता है। तो यही बात है कि सर जी जो है भर्ती नहीं है लेकिन फिर भी जो है बॉर्डर पे सेवा कर रहे हैं।
अब ज़रूर मैं देश की सेवा करने के लिए तत्पर हूँ। अगर जैसे सरकार अलाउ कर दे कि नहीं सर भारत का कोई भी नागरिक हमारे सैनिक कम पड़ जा रहे हैं तो उस समय हम लोग भी हथियार उठा के जा सकते हैं विपक्ष दुश्मन देश से लड़ने के लिए।
लेकिन लेकिन <laughs> जी सर, लेकिन आपके तो सिखाए हुए बहुत से ऐसे सैनिक हैं जो जा ही रहे हैं। आप नहीं गए लेकिन आप अकेले, आपके दो हाथ नहीं कई हाथ जो है जाके सरहद पर सेवा कर रहे हैं।
जी बिल्कुल।
और सर अ, और कोई विभाग में जो कि यहीं आसपास में हो, आपसे मिल, मुलाकात होती हो?
जी वो उसमें पंचायत में भी हैं, जैसे बी डी ओ वगैरह हैं, बी डी ओ हैं, हैं अभी क्लर्क भी हैं और भी विभाग में हैं, अध्यापक हैं।
हम्म, जी।
हाँ, पिछले दो तीन सालों से अध्यापक की नियुक्ति मैंने ज़्यादा करवाया।
अच्छा।
देश निर्माण में वो सहायक हैं।
हम्म। तो सर जी आपकी उम्र क्या होगी? <laughs>
हमारी उम्र लगभग उनतालीस साल।
उनतालीस साल। तो आप शुरुआत कब कर दिए पढ़ाने के लिए?
हम शुरुआत तो कर दिए थे, मैं दसवीं पास किया था तभी से शुरुआत किया था पढ़ाना, उसी समय से।
उसी समय से। तो सबसे पहला व्यक्ति कोई तो होगा, याद होगा आपको कि सबसे पहले ज्वाइनिंग।
जी। और जी पहले एक लड़का था सं, संजय यादव, आ, उसकी पहली पोस्टिंग हुई, उसके साथ पांच जवानों की पोस्टिंग हुई जो एयरफोर्स में ही गए।
जी। जी। तो, तो अब तो रिटायर का भी उनका समय आ गया होगा।
और लगभग बिल्कुल हमें लग रहा है कि मोहन यादव एक लड़का था, उससे मेरी मुलाकात हुई तो कह रहा था कि जज सर मैं हम आने वाले हैं हम लोग।
जी।
बहुत गर्व महसूस हो रहा है कि जिसके साथ हम बात कर रहे हैं, इनके सिखाए हुए, इनके पढ़ाए हुए बहुत से ऐसे जवान हैं जो सरहद पर हैं और देश के कोने-कोने में जो है अपना ड्यूटी कर रहे हैं, देश की सुरक्षा में लगे हुए हैं, कोई देश के अंदर से, कोई देश के बॉर्डर पर से। अ, सर जी, ये कब आपका ख्याल आया कि नहीं हम जो है इसी को पढ़ाएं देश की तैयारी के लिए, मतलब भर्ती उर्ती होने के लिए तैयारी?
अब लगभग मेरी उम्र जब 18 साल के नियर अबाउट थी, 17 साल, तभी मेरे दिमाग में आया।
जी।
अब इस समय भी मौजूद जहाँ पे हूँ, ये लगभग सरहद पे जाने वाले जवानों की तैयारी के लिए तैयार करवा रहा हूँ मैदान, ये ग्राउंड है।
अच्छा, ये ग्राउंड। अच्छा, तो ये
कि जैसे मेरे, मैं इस समय वर्तमान में ग्राम प्रधान भी हूँ, तो मैं चाहता हूँ कि नहीं मेरे गांव के जवान जो है ये आ, इनको कहीं अन्यत्र दौड़ने के लिए जाना ना पड़े, फिटनेस के लिए तैयारी के लिए ग्राउंड बनवा रहा हूँ।
जी।
हाँ, और अच्छा बनवा करके अपने गांव सभा का भी आ, आ, बेस मजबूत करना चाहता हूँ।
जी सर, बहुत से अभी army की वैकेंसी आई थी, फार्म ऑनलाइन हुआ, इसके बाद जो है डेट टर गया, अभी निर्धारित डेट भी नहीं पड़ा उसका, तो इससे बहुत से लोग हैं जो तैयारी कर रहे थे वो निराश हो गए, हताश हो गए और इस वजह से जो है फिर अब तैयारी करना बंद कर दिए हैं, बैठ गए हैं। तो उन
नहीं, उनको निराश होने की ज़रूरत नहीं है, ये सब आपत्तियाँ और विपत्तियाँ आती रहती हैं और तैयारी करने वाले का एक दिमाग होना चाहिए कि हम जब मिलेगा मौका हम चूकेंगे नहीं।
जी।
और यही वहाँ भी होता है।
हम्म।
army वालों को भी जाते समय मैं सिखाता हूँ कि मौका मिले तो चूकना मत, दुश्मन को मार के आना।
जी।
<laughs>
<laughs> तो सर और क्या कहेंगे जो लोग अभी तैयारी करना चाहते हैं, अभी आपके वीडियो देख रहे हैं, उनको संदेश?
जो जो लोग तैयारी कर रहे हैं वो निराश ना हो, मौके की तलाश कर रहे हैं, जिस दिन वैकेंसी मिले ठोक दें अपना ज्ञान का पूरा। है।
सफलता का सर मंत्र क्या है? सफलता
सफलता का मंत्र है लगातार लगे रहना।
जी।
अगर बीच बीच में रुकावट होगी तो निश्चित तौर से उस खरगोश के समान उसकी स्थिति बन जाएगी, है ना।
जी।
कछुआ और खरगोश की कहानी बचपन में आप पढ़े होंगे, उसकी तरह से हो जाएगा।
हाँ सर। <laughs>
कछुआ लगातार लगा रहा तो हो गया सफल।
जी।
अब खरगोश जो है जाके सोचा कि मैं बहुत फास्ट चल रहा हूँ, अब थोड़ा रुक जाऊँ, आराम कर लूँ, हाँ, तो वो उसकी कहानी बंद हो गई।
जी। तो सर कभी ऐसा, अब तो जो ड्यूटी कर रहे हैं वो लोग तो एक साथ आ ही नहीं सकते हैं, और आप बता रहे हैं 800-900 आपके सिखाए हुए जो है बच्चे सरकारी जॉब कर रहे हैं, तो हमको तो लगता है कि जब आते होंगे छुट्टी पर तो आपसे मिलने ज़रूर आते होंगे, तो बहुत ज़्यादा।
बिल्कुल, हर सप्ताह लगभग 10 लोग मिलने आ जाते हैं, 10 लोग, 20 लोग, 15 लोग लगभग मिलने आ जाते हैं। जो लोग मिल नहीं पाते हैं वो फ़ोन से वार्ता करते हैं।
जी जी, तो बहुत ही अच्छा लगता होगा इसे।
हाँ हाँ, बहुत गर्व महसूस होता है कि हमने जो है जवान तैयार करके भेजा है सीमा पर। हाँ, लिपिक है अपना लिपिक का काम कर रहा है, जवान जवान का काम कर रहा है, अध्यापक पढ़ा रहा है।
जी।
देश निर्माण में मेरा योगदान है।
बहुत से आपके लड़के जो, जो अभी सरहद पर हैं या फिर कहीं भी हैं, वो आपको देख रहे हैं इस समय, उनके लिए संदेश?
उनके लिए संदेश है कि जहाँ भी हो, जिस जगह भी हो, मैं पहले भी समझाता था और आज भी वीडियो के माध्यम से भी समझा रहा हूँ कि आ, सच्ची कर्तव्य निष्ठा से अपने कर्तव्य का पालन करें।
जी
हाँ, सरकार ने जो दायित्व दिया उसका निर्वहन करें।
जी
हाँ, मैं, मेरा आशीर्वाद सदा उन सबों के साथ रहता है।
जी
अब उनके लिए मैं दीर्घायु की कामना हमेशा भगवान से करता हूँ। ये हमारे लिए, हमारा उनके लिए संदेश था।
जी। तो दोस्तों आज हमारे साथ हैं गुरुजी, जो कि बहुत से लड़कों को जो है पढ़ाए सिखाए बताए और इनको जो है सम्मान करते हैं। लोग आते हैं तो वो बॉर्डर पर से आते हैं या फिर कहीं भी जॉब करते हैं तो लोग आते हैं तो बहुत ही सम्मान करते हैं।
हाँ, क्योंकि कंपटीशन की नींव यहाँ नहीं थी, मैंने डाला।
जी।
हाँ।
तो दोस्तों आज का था ये हमारा वीडियो, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।